हाई गाईस आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल में आज हम बनाएंगे दो तड़ी के की मिठाई इसे बनाना बहुत ही आसान है इस मिठाई को बनाने में ना ही तो चासनी बनाने की जहनजट है और बहुत ही कम चीजों से ये बन कर तयार हो जाता है तो चलिए इस मिठाई को बनाना सुरू करते हैं तो इस मिठाई को बनाने के लिए सबसे पहले हम एक कराही को गर्म कर लेंगे और इसमें हम डाल देंगे आधा कटोरी घी और घी को हम गर्म होने देंगे तो अब घी गर्म हो चुका है तो अब हम फ्लेम को लो कर लेंगे और इसमें हम डाल देंगे उसी कटोरी से एक कटोरी मैदा मैदा को हम घी में अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और अब हम इसे लगातार चलाते हुए भूनेंगे मैदा को हम low flame पे भूनेंगे अगर हम इसे high flame पे भूनेंगे तो इसका color बहुत ही ज़्यादा change हो जाएगा जो कि देखने में बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा इसलिए हम इसे low flame पे भूनेंगे ताकि इसका color भी नहीं change हो और taste भी बढ़िया आए जैसे जैसे हम इसे भूनेंगे इसमें से घी रिलीज होता जाएगा इसका texture change होता जाएगा तो हमने इसे अभी 5-6 मिनद तक ही भूना है और ये देखिए इसका texture change होने लगा है मैदा से घी रिलीज होने लगा है अभी हम इसे 5-6 मिनद तक और भूनेंगे तो हमने इसे 12-13 मिनद तक भूना है और ये देखिए इसमें काफी हद तक घी रिलीज हो चुका है तो अब हम गैस को बंद कर देंगे ये अच्छे से भून चुका है तो अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसे एक वर्तन में निकाल लेंगे तो हमने इसे एक वर्तन में निकाल लिया है और अभी ये बहुत ही ज़्यादा गर्म है इसे हम थोड़ा ठंडा होने देंगे, बहुत ज्यादा ठंडा नहीं होने देंगे, इतना हम इसे ठंडा होने देंगे, ताकि इसे हम हाथों से छू सके, अब ये थोड़ा ठंडा हो चुका है, तो अब हम इसमें उसी कटोरी से आधा कटोरी बिसी हुई चीनी डाल देंगे, फ्लेवर के लिए थोड़ा सा इलाइची का पाउडर और अब हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे अब हम इसका पेरा बना लेंगे तो इसमें से हम थोड़ा सा पोर्शन लेंगे और इसे हम पेरे का सेफ दे देंगे इस तरीके से और अब हम इसके उपर पिस्ता डाल कर गार्डनिस कर लेंगे और अब हम आपको एक तोर कर दिखा देते हैं ये देखिए ये बिल्कुल भी लग नहीं रहा है कि हमने इसे मैदा से बनाया है अब एक मिठाई बनकर तयार है अब हम दूसरी मिठाई बनाएंगे इसे भी बनाना बहुत ही आसान है तो पेरा बनाने के लिए मैंने यहाँ पेक करा ही लिया है इसमें हम डाल देंगे एक लीटर दूद फ्लेम को हम ओन कर लेंगे और दूद में हम उबाल आने देंगे अब दूद में उबाल आ चुका है और इसमें हम डालेंगे चार चम्मत चीनी तो मीठा आपको जितना पसंद हो उतना आप चीनी कम या जादा कर सकते हैं और इसे हम पकने देंगे, दूद को हम गाढ़ा होने देंगे दूद को हम हाई फ्लेम पे गाढ़ा करेंगे अगर दूद कराही से बाहर निकलने लगे तो आप फ्लेम को कम जादा ऐसे कर सकते हैं हाई फ्लेम पे गाढ़ा करने से दूद जल्दी से गाढ़ा हो जाएगा और इसे बनाने में ज्यादा समय नहीं लगेगा थोड़ी थोड़ी देर पर हम इसे चलाते भी रहेंगे यह जो किनारों में चिपका हुआ है उसे भी हम इस तरीके से निकालते हुए दूद में डालते जाएंगे यह देखिए दूद गाढ़ा होकर आधा हो चुका है यह काफी हग तक गाढ़ा हो चुका है अब हम फ्लेम को मीडियम रखेंगे और मीडियम फ्लेम पे अब हम इसे गाढ़ा करेंगे अब हम इसे अगर हाई फ्लेम पे गाढ़ा करेंगे तो दूद चल जाएगा और इसका कलर भी चेंज हो जाएगा तो इसलिए अब हम फ्लेम को मीडियम रखेंगे और मीडियम फ्लेम पे हम इसे गारा कर लेंगे ये देखिए दूद कितना गारा हो चुका है अब हम फ्लेम को लो कर लेंगे जैसे जैसे दूद गारा होता जाएगा वैसे वैसे हम फ्लेम को लो करते जाएंगे ये देखिए दूद कितना गारा हो चुका है तो अब हम इसमें फ्लेवर के लिए डालेंगे थोड़ा सा इलाइची कूट कर इलाइची का पाउडर हो तो आप वह भी डाल सकते हैं आधा चम्मच हम इसमें घी डाल देंगे और अब हम इसे अच्छी तरह से गारा होने देंगे ये देखिए ये कितना गारा हो चुका है और ये कराही भी छोड़ रहा है तो अब हम इसमें से थोड़ा सा मिजरन एक प्लेट के उपर डाल देंगे और इसे हम थोड़ा ठंड़ा होने देंगे थोड़ा ठंड़ा होने के बाद इसे हम चेक कर लेंगे ये देखिए ये बिल्कुल भी चिपक नहीं रहा है और ये आसानी से गोल बन रहा है ये बिल्कुल भी चिपक नहीं रहा है तो अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसे हम थोड़ा ठंड़ा होने देंगे तो अब यह थंडा हो चुका है इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे इसे हम हाथों से थोड़ा मिलाएंगे और अब हम इसका पेडा बना लेंगे अब हम इसमें से थोड़ा सा लेंगे और इसे हम इस तरीके से गुल कर लेंगे और इसे हम पेरे का सिप दे देंगे इस तरीके से अब हम इसे कटे हुए पिस्ता और बादाम से गार्निस कर लेंगे तो अब पेडा बनकर तयार है तो आप भी इस रेस्पी को एक बार बना कर जरूर ट्राइ करें और हमें कोमेंट करके बताएं कि आज की ये रेस्पी आपको कैसी लगी अगर आपको आज की रेस्पी सब्सक्राइब जरूर करें